हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का ITI परीक्षा 2020 को लेकर एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है, जो कि यहाँ पर आप लोगों का एक क्वेश्चन भी है कि आप लोगों का ITI का परीक्षा 2020 का कब तक लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी के लिए आप लोगों का एक बहुत ही बड़ी जानकारी आपको निकल के आ रही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों को न्यू अपडेट तीस दिसंबर दो हज़ार बीस का आपको बताने वाला हूँ, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर ITI ITI का आप लोगों का डीजीटी का एक मीटिंग हुआ है, जिसमें आप लोगों का बहुत ही बड़ा फैसला आप लोगों का ITI परीक्षा को लेकर किया गया है और फाइनली आप लोगों का परीक्षा का डेट भी जो है वो पक्का कर दिया गया है। तो आपका ITI first year, ITI second year, ITI all back परीक्षा का यहाँ पर परीक्षा की डेट कब है, तो मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, जो कि यहां पर आप लोगों का डीजीटी का लेटर भी आ चुका है। तो मैं आप लोगों को सब कुछ आपको बताऊंगा और आपको दिखाऊंगा भी आप लोगों का यहां पर नोटिस क्या आया हुआ है। तो फ्रेंड्स फाइनली आपको वीडियो को कंप्लीट और ध्यान से देखना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। और फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग फटाफट इसे एक लाइक कर लें, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे फटाफट सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे रेड कलर का बटन सब्सक्राइब वाला, आप लोग को उसे दबा घंटे वाला आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है। और फ्रेंड्स आप तक ITI से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स फाइनली मैं आप लोगों को यहाँ पर एक न्यूज़पेपर कटिंग के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि ये न्यूज़पेपर आज का है और आपका इसमें दिया गया है साल में दो वर्ष की परीक्षा देंगे मिनी ITI के छात्र। जी हाँ फ्रेंड्स, आपका ITI के छात्र जो है उस साल में दो वर्ष की परीक्षा देंगे, ठीक है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं ये प्रयागराज का ये न्यूज़पेपर है, जो कि यहाँ पर आपका दिया गया है मिनी ITI. यहाँ पर फ्रेंड्स आप लोगों का एक मिनी ITI है जो कि ये मदरसा बोर्ड द्वारा है, बट आपका यहाँ पर ITI all India trade test के माध्यम के बारे में भी आप लोगों को बताया जा रहा है कि आप लोगों का ITI का जो परीक्षा है वो कब तक लिया जाएगा। तो आप लोग डाउट में न रहें, आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखें तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा, ठीक है। तो आपका यहाँ पर दिया गया है मिनी ITI के शैक्षिक सत्र 2019 की परीक्षा जनवरी में होगी। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का जो ITI का परीक्षा है वो आपका जनवरी और फरवरी महीने में ही आप लोगों का एग्जाम जो है वो लिया जाएगा, ठीक है। बाकी आपका यहाँ पर देख पा रहे दिया गया है परीक्षा स्व केंद्र कराई जाएगी। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का जो ITI का परीक्षा है वो आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग और ट्रेड प्रैक्टिकल का आप लोगों का जो एग्जाम है ये आपका ले लिया गया फाइनली। बट आपका जो trade theory, workshop calculation and science और आपका फर्स्ट ईयर के लिए एम्प्लॉयबिलिटी का जो परीक्षा है ये आपका अभी तक नहीं हुआ है, क्योंकि जितने भी छात्र ITI फर्स्ट ईयर के हैं, ITI सेकेंड ईयर के हैं, उनका ये एग्ज़ाम online यानी सीबीटी के माध्यम से, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से आप लोगों का ये एग्ज़ाम होना है। तो आपका ट्रेड थ्योरी का एग्ज़ाम कब होगा इसमें आप लोगों का बताया गया है। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि फ्रेंड्स आप लोगों का एक सीबीटी का पोर्टल बनेगा, उसी के माध्यम से आप लोगों का एग्ज़ाम जो है वो लिया जाएगा, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स आपका सीबीटी का पोर्टल भी बन चुका है और आपके सीबीटी पोर्टल पे ही आप लोगों का जो हॉल टिकट है, आपका एडमिट कार्ड है, वो सब आपका उसी पर दिया जाएगा और उसी के माध्यम से आपका एग्ज़ाम भी लिया जाएगा। बट आपको वहाँ पर एक पासवर्ड सबमिट करना पड़ेगा जो आपके ITI संस्थान प्रोवाइड करेगा, ठीक है। बट यहाँ पर हम लोग जान लेते हैं पहले नोटिस। तो यहाँ पर आप लोग देख पा दिया गया तैयारी शुरू हो चुकी है। मिनी ITI के छात्र छात्राओं को एक वर्ष में दो वर्ष की परीक्षा देनी होगी। दरअसल कोविड नाइन्टीन के कारण मिनी ITI की वर्ष 2019 की परीक्षाएं नहीं हो रही हैं। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ पर 2019 से लेकर 2021 सत्र में जो ITI स्टूडेंट का एडमिशन दो साल के कोर्स में हुआ है, उनका परीक्षा यहाँ पर अभी एग्ज़ाम जो है उनका नहीं हो रहा है, ठीक है। अब इनके लिए यहाँ पर प्रमोट करने की भी बात चल रही थी और यहाँ पर उनका परीक्षा भी लेने का भी बात चल रहा था। तो अभी तक जितने स्टूडेंट हैं उनको ना तो अभी तक प्रमोट किया गया है, ना तो उनका एग्ज़ाम हुआ है। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को यहाँ पर आपको बता दूं कि फ्रेंड्स आप लोगों का एग्ज़ाम लिया जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों का जितने भी टेक्निकल के स्टूडेंट हैं, जितने भी टेक्निकल कॉलेज के स्टूडेंट हैं, उनको यहाँ पर प्रमोट नहीं किया गया है। जो नॉन टेक्निकल के स्टूडेंट हैं उनको प्रमोट किया गया है, बट आपका टेक्निकल के स्टूडेंट जो है उनको यहाँ प्रमोट नहीं किया गया है। तो आप लोग प्रमोट करने का विचार छोड़ दें, आपका एग्जाम लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं दिया गया है कोविड नाइन्टीन के कारण ITI की वर्ष 2019 की परीक्षा नहीं हो सकी थी, इसलिए अब बोर्ड की ओर से फैसला लिया गया है कि जनवरी माह में वर्ष 2019 की परीक्षाएं करा ली जाएंगी। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का जो ITI का परीक्षा है वो जनवरी महीने में आप लोगों का लिया जाएगा। अब फ्रेंड्स ये आप लोग का हो सकता है कि जनवरी के लास्ट तक आप लोगों का एग्जाम हो। और फ्रेंड्स मैं आप लोगों को फ्रेंड्स आप लोगों का कई कई स्टेट में आप लोगों का चार जनवरी से ही आप लोगों का एग्ज़ाम जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है। बट फ्रेंड्स आपके ITI संस्थान पे अगर कंप्यूटर उतना अवेलेबल है तो आपका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। बट आपका जब तक ITI संस्थान में आपके जो कंप्यूटर की व्यवस्था है वो नहीं होगी तब तक आप लोगों का चार जनवरी को आपका एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आपका सीबीटी एग्ज़ाम होना है और वो भी सेल्फ सेंटर के माध्यम से होना है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का जो एग्ज़ाम होना है वो सीबीटी के माध्यम से, वो भी सेल्फ सेंटर के माध्यम से, यानी आपका जहाँ पे ITI कॉलेज है, जहाँ से आप लोग ITI करते हैं वहीं पर आप लोगों का एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो आपका जब तक कंप्यूटर व्यवस्था नहीं होता है तब तक आप लोगों का एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा। बट आप लोग यहाँ पर देख पा दिया गया है जनवरी माह में वर्ष 2019 की परीक्षाएं करा ली जाएंगी। इसके बाद शैक्षिक सत्र 2020-21 की परीक्षाएं मदरसा बोर्ड की अन्य परीक्षाओं के साथ कराई जाएगी, ठीक है। बाकी जब भी आपका ITI का परीक्षा होता है तो उसी के साथ आप लोगों का एग्जाम भी कराया जाएगा। इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख पा दिया गया है परीक्षा परीक्षार्थियों का नहीं जाएगा सेंटर। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का यहाँ पर मैंने आपको बताया कि आपका जो एग्जाम होगा वो सेल्फ सेंटर के माध्यम से आपका एग्जाम लिया जाएगा। बट आप लोग यहाँ पर देख पा दिया गया है परीक्षार्थियों का नहीं जाएगा सेंटर। मिनी ITI की वर्ष परीक्षाएं अभी तक दूसरे सेंटर पर होती थी, लेकिन मदरसा बोर्ड की बैठक में फैसला लिया गया कि कोविड नाइन्टीन की वजह से इस साल मिनी ITI के परीक्षार्थियों की परीक्षा स्वकेंद्र में आयोजित की जाएगी। बोर्ड के रजिस्ट्रार आरपी सिंह ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन को दृष्टिगत रखते हुए परीक्षाएं स्वकेंद्र परीक्षा कराने का निर्णय लिया गया। उन्होंने कहा है कि परीक्षार्थियों की संख्या भी मिनी ITI में कम होती है, इसके लिए स्वकेंद्र प्रणाली में परीक्षा में कोई दिक्कत नहीं आएगी। उत्तर प्रदेश में एक सौ चौवालीस ITI का संचालन होगा। प्रयागराज में दो ITI में तीन तीन ट्रेड के सर्टिफिकेट कोर्स कराया जाएगा। जैसे फ्रेंड्स आप लोगों का जो यहाँ पर दिया गया है कि आप लोगों का जो ITI का परीक्षा होगा वो आपका जनवरी फरवरी महीने में आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा। और फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ पर कई स्टेट में आप लोगों का चार जनवरी से एग्जाम स्टार्ट कर दिया गया है। बट जब तक आप लोगों के IT संस्थान में कंप्यूटर की व्यवस्था नहीं हो पाती है तब तक आप लोगों का एग्जाम नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर आप लोगों का कंप्यूटर अवेलेबल होगा तभी आप लोगों का एग्जाम होगा, क्योंकि ITI में बहुत सारे स्टूडेंट पढ़ रहे हैं। तो जब तक आपका कंप्यूटर का व्यवस्था नहीं होता तब तक आप लोग का एग्जाम नहीं होगा।